SARADA करेगी new Sharingan awaken, Sarada versus Eida, और SARADA की न्यू पावर कैसे बनेगी Boruto की लास्ट होप उसकी हिस्ट्री को रिराइट करने में, इन सब पे बात करेंगे। पर उससे पहले चैनल को करें सब्सक्राइब अगर आपको पसंद है Naruto Boruto कंटेंट, क्योंकि मैं रहने वाला हूं कंसिस्टेंट Boruto थ्योरीज के लिए। मैं हमेशा से ये सोचता रहता था कि किशिमोतो ने Shisui Uchiha की दोनों ही SHARINGAN क्यों डिस्ट्रॉय कर दी। आपने देखा होगा जैसे ही itachi और डांजो ने Shisui Uchiha की SHARINGAN यूज की वो डिस्ट्रॉय कर दी गई, और Shisui Uchiha मरा भी बहुत अजीब तरीके से था। मैं Naruto यूनिवर्स में किसी भी सुसाइड पे भरोसा नहीं कर सकता। तो सोचिए अगर एक Uchiha Shisui Uchiha के डीएनए को अटेन कर ले तो वो उसकी SHARINGAN की पावर को तो अमात्सुकामी को यूज कर सकता है। पर हम बात करें कि वो Uchiha SARADA कैसे होगी और उसे ये पावर कैसे मिलेगी, इससे पहले हम बात करते हैं कि Shisui Uchiha की पावर को तो अमात्सुकामी कैसे काउंटर करेगी एदा की सेनरेगन को, क्योंकि दोनों ही आग बहुत ज्यादा सिमिलर हैं। दोनों ही आग के पास पावर है रियलिटी बदलने की, और दोनों ही आग के पास ये पावर है कि वो पूरी तरह से प्लॉट बदल सकते हैं। Shisui की SHARINGAN को तो अमात्सुकामी की पावर एक डोजुत्सु है। डोजुत्सु होते हैं जो निंजा टेक्निक्स आग से यूज कर सकते हैं जब निंजा, जैसे कि Boruto की जोगन। हमें पता है itachi ने काबूटो का रीएनिमेशन जुत्सु रिवर्स कर दिया था Shisui की आंख से। उसने Shisui की आंख वाला क्रो Naruto के अंदर डाल दिया था और उसके कमांड पे उस क्रो ने रिवर्स कर दिया उसका रीएनिमेशन जुत्सु। itachi ने पहले सोचा था कि वो ये क्रो को यूज करेगा Sasuke के ऊपर, कि वो Sasuke को ब्रेन वॉश कर सके और वो Sasuke को रोक सके लीफ को अटैक करने से। तो आप खुद सोच सकते हैं कि इस आग की पावर कितनी ज्यादा ब्रोकन है। अमात्सुकामी मैनिपुलेट कर सकती है एक पर्सन के पास लाइफ और एक्सपीरियंसेस इस हद तक कि उस सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि वो कंट्रोल हो रहा है। कोतो अमात्सुकामी का एक ही ड्रॉबैक है कि अगर उसे कोई यूज कर ले तो 10 साल तक उसकी पावर को दोबारा एक्टिवेट नहीं कर सकता। पर हमें itachi बताता है कि अगर किसी के पास हाशिरामा का चाकरा है तो वो टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो जाता है। जो हमने चैप्टर 79 में देखा, एदा अपनी पावर को उससे ज़्यादा भी यूज़ कर सकती है, जैसे कि वो किसी और की कॉन्शियसनेस में जा सकती है और उसको जो वो बंदा रियल टाइम में एक्सपीरियंस कर सकता है वो इवेंट्स वो एक्सपीरियंस कर सकती है। पर सेनरेगन भी ऐसा नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, सेनरेगन के भी ड्रॉबैक्स हैं। जैसे कि आपने देखा होगा इस चैप्टर के अंदर ये शिनोबी पूछता है कवाकी से कि तुम्हारा स्कार कहाँ गया। इसका मतलब यह है कि बहुत सारे पास छोटे माइनर इवेंट्स और फिजिकल ऑब्जेक्ट्स पे सेनरेगन का कोई असर नहीं होता है। और हमें पता है कि Shisui मरने से पहले ये बोलता है कि वो अमात्सुकामी की पावर पूरे Uchiha क्लैन पे यूज करने वाला था, क्योंकि वो चाहता था कि वो जो मैसेकर है वो रुक जाए। हमें नहीं पता कि अमात्सुकामी की रेंज क्या है, ये Manga में बहुत वेगली बताया गया है। हमें पता है कि एदा की पावर ओमनिपोटेंस ने रीराइट कर दी थी शिनोबी हिस्ट्री और Boruto को बना दिया विलन। पर अब आप ये सोचिए कि SARADA अगर कर लेती है Shisui Uchiha का डीएनए अटेन और अगर हाशिरामा का चाकरा वो ले लेती है, इन्फ्यूज कर देती है दोनों को, तो वो अवेकन कर देगी कोतो अमात्सुकामी और उसके पास भी पावर आ जाएगी रीराइट करने की शिनोबी हिस्ट्री को। इसलिए Boruto की लास्ट होप है SARADA. सबसे बड़ा फोरशैडो जो इस इवेंट को कर रहा है वो ये है कि शिकामारू कहता है कि एदा के अगेंस्ट SARADA और सुमीरे ही हैं हमारी आखिरी होप।
और हमें Manga में ये पता है कि Shisui Uchiha की बॉडी कहीं मिली नहीं थी, तो ये थ्योरी बिल्कुल सच हो सकती है और आगे चल के फोरशैडो कर भी रही है ये चीज़। तो मुझे ये लगता है कि SARADA करेगी अवेकन को तो अमात्सुका में। अगर आपको ये थ्योरी आई हो पसंद तो चैनल को करें सब्सक्राइब और वीडियो को करें लाइक।